लागी का मारगे ओर हे लगे चोट काल जा करके महाराजी की सेंड में क्यों आए बगजी शंत्रामपल मारई शरंग ऐसे गए कि सबसे पहले मेरे भाई ने नाम ले रखा था यह अपने मड़ी पूजना है पीर बाबा के जाना है तो मेरा भाई यह समझाता रहता था यह में कुछ नहीं रखा है तो इन वातों को समझ आती तो मेरा भाई जी बोले की संत्रामपल मारई जी का साधना टीबी पे ससंग आता है साध चाली से आट्छानी तक उनको आप सुनिये ध्यान से तो मैं सुन्ती थी पर मेरको समझ नहीं आता था इस जिए ग्न के वारे मैं किसी को पहले समझ आता नहीं दीरी दीर यह आता है तो जब समझाने लगया मेरे बाजी इनको बहुते थे मेरे पती जी को आप हमारे साथ चलना अवर भरवाले में। हर्याना में। मैं बौल देती थी कि हर्याना हमारा कौन है। कभी हमें भरवाले में हर्याना गए नहीं। तो मेरा भाई तो बस ऐसे करता रहा तो उन्होंने एक दन्हों फिर अपनी सलाव नाई तो वो मेरा भाई खुद ही चला गया भाई के बाद जाने के बाद वो घर पे आये तो हमको एक महीने के बाद वो हमको लेके गए साथ में तो मैंने वहाँ जाकर देखा है कि बहुत अच्छा लगा संतरामपाल माराज के बर्वाले में जाकर मैंने ये देखा था कि मैं पहले देखूंगी जाके कैसा महोला वहां कैसा लगता है देखने में पर वहां तो जाके बहुत चांती आती है तो हमने कोई उन पड़ाग भी नहीं किया जो भी संत्रामपाल जी से नामदिक्षा लेता है इसizione में बहुत सँased रभ और जी मेरी ब्रेस्श कैंसर की भिमारी ठीक हुई है संत्रामपाल महाराजी के मैंने 17 बहुत मिले बिलेवी है दो तिन साल से ये मेरे ब्रेस्ट अंदर जाने लग गई तो दर्द भी था तो जादा भूझ भी तो मेरे ब्रेस्ट में लुट के लेगा गहा है कि इनकी भाजू घड़ जाएगी अगर आप इनका ट्रीटमें नहीं करायोगे तो मैंने घर कि मेरे गुरु जी तो संतरामपल मारे जोडते हैं तोडते नहीं हैं तो डाक्टर के बढ़ परची लखवा के तो मैं ने वह घर पर रख ली उसकी मरजी के अपनी मरजी के बाद भी दो तीन महीने के बाद वह मैंने रपोर्ट अपनी द्वारा फिर जाके उन्हों से लखव फ़र पायेंगे तो हाथ खड़ जाए मारा जिका पतनी शाइद तो मैंने संतरामपल मारा जी को याद कर रहे थे यह लोग डього 그리 मेरी बताया था तो हमान की भॉपाइब देखो, आप झाओ, कुछ कर सकते हो, मारा तो, हमारा तोर करने वला भी कोई नहीं है, तो भगजी, मैंने तो फिर, रोना जो जूर किया कि है, मैंने आगे पर अफना भी प्राही तो, संत्रामपल मारा जी का संदेश उपर से आया है, कि बटे भक्ति करो, मल्क मेरे भक्ति जरू करते हैं ना बश्वास्वास नखना मेरे बच्छों, तो हमने संत्रामपल मारा जी बश्वास रख रहा। कि मैं जो भी कोई रपोर्ट करा के लाती थी, तो मैं छुझ रख देती थी, कि आप ही दाता मेरे टीटमेंट करोगे, डाक्टर नहीं कर सकते इसको, तो जो कुछ करोगे, आप अपरेज कराओ, कुछ भी करो, मालिक, आपने अपना जैसा हमको बनाया है, हे मेरे परमातमा, मैं आपकी मेहमा का बगान नहीं कर सकती हूं, बंदी शोड़ जी, जो अपने जैसा हमको बनाया है, तो जो दुख मेरे पर आया है, वो आप पर आया है, मेरे पर नहीं है, मैंने तो यहां तक भी बोल दिया, कि मैं अपना टीटमेंट नहीं कराऊंगी, कोई मेरे को बोलता थैसे कराओ वो कराओ ये, तो मैं बोलतीती थी मेरे संत्राम प्लमारज, मेरे घुरुची है, मेरे साथ, वो करेंगे सब कोई डाक्टर क्या कर देंगे मेरा, तो ऐसे करके मैं अपना, मैं अपने बगजी को देखती थी, तो मैं बोलतीती थी अब होना यहीं, बहुत बड़े गुरु की शरन में हैं वो हमको कुछ नहीं होने देंगे अरे परमात्मा है बंदिश और सतुराम पलमाराज संतराम पलमाराज की देया से आज मेरा ठ्रैस कैंसर बिलकुल ठीका और मेरी रिपोर्ट भी ओके आई डाक्टरो ने तो मेरे को जवाब ही दे दिया था कि बोलते हैं यह बाजू भी उखड सकती है यह भी करना बढ़ते कि कोई भी डाक्टर अपनी जुमेवरी पर कोई भी रिस्क नहीं लेते हैं तो मेरे को बशवास अपने संतराम पलमाराज भी था तो मेरा उन से देखो प्रवाब भक्ति करने से सब कुछ उनकी भक्ति और मंतर जाप करने से सब कुछ यह मेरे कैंसर यासी बमारी बिल्कुल ही गाइव हो गई है यह मैं आपके सामने रिपोर्ट लेके भी खड़ी हूँ आप जाहे तो देख भी सकते हूँ आप देख सकते होगी यह मेरी रिपोर्ट कैंसर की है मोंदई शेरपुरे चौंक में हस्पताल है वह वहां की रिपोर्ट है यह मेरी ठीक होने की रिपोर्ट है आप देख सकते हैं आपके सामने है जी और क्याल आप मिले आपको देखो बगजी जब मैं कीमो थरपी लगाती थी था तो मैंने रोतक बंधारे में जब मेरे को कीमो थरपी लगी तो मैं रोतक बंधारे में जाके इतनी दूर सफर करके आई हूं और मेरे को कीमो थरपी का कोई पता नहीं लगता था वैसे तो आम हैं जो कीमो थरपी लगती है तो कई लोग तो बिस्तर पर से नहीं उड़ते हैं, तो मैं चलती फिरती रहती थी, तीन मंजल पर मेरा घर है, मैं उतर चड़ती रहती थी, तो सब मेरे को देखते थे, कि ये कैसे उतरती चड़ती है, इनका टीड मेड भी चलता है, तो डॉक्टर ने बोला था, इनको बेड रेस्ट गराना ही है, वो करना है तो पर नहीं मैं संत्रामपल माराजी की ध्या से, मेरा गहर तीसरी मंजर पे है, देखो मैं गूंगती बिरती रहती तो मेरे आज प्रोस में मेरे को सब देखते रहते थे, कि इनका देखो टीड में से भी चल रहा था, तो ये फिर भी अपना घूम फिर रही है, तो ये सब कुछ संत्रामपल माराजी की ध्या सही, सब को चोदन सरसंग भी सुनने चली जाती थी, आप देख सकते हो, जो कैंसर से पीड सो बंदा कैसे है, दर उदर घूम नहीं सकता हो, वो अपनी बुमारी स से इतना पीड रहता है, पर नहीं, मैं संत्रामपल माराजी को देया से घूमती फिरती नहीं, थे उनकी ध्या सही, तीसरी मंजर बे चर्ड़ना, उतरना, देखो ये कितना वो लगता है वंदे को, कैंसर वाले बंदे को, वो तो वैसे नहीं उठता है, वी सब पर से, तो मै संतराम पलमाराज की देया सही उतरती चड़ती रहती थी उनका नाम जाब करती रहती थी अपने घर का सरा काम भी गरती थी और मैंने किसी का सहारा नी संतराम पलमाराज का सहारा लिया और मैंने किसी को याद भी नहीं किया अपने भेन वाई को जै किसी को बलाना है तो मैंने तो आज गुरुजी संतराम पल महराजी का साथ चाहिए। तो आज गुरुजी संतराम पल महराजी की दिया से मेरी कैंसर जैसी बिमारी बिल्कुल ठीक अरपोट एक दम ओके आई है। बहन जी साइंस का यूग है, पड़े ली के लोगों का इसबात बिश्वास करना की एक संत की आशिरृात से या किसी मंध्रों के जाब से कैंसर जैसी बहने बिमारी का ठीक होना उनको इस बात पे विस्वास नहीं होता है। अचर विस्वास को कैसे पाएंगे। तो आप उनसे देखिए और पूछ लीजिए जाके, मैं आपके सामने गड़ी हूँ संत्रामपल महारज की शरन से, संत्रामपल महारज की शरन में जाने से देखो, उनकी भक्ति करने से मेरे चैंसर यसी बिमारी बिल्कूल ठीक है, रपोर्ट भी देखो, ओके आई है संत्राम महारज की दिया से, तो मैं कहना चाहते हूँ कि आप संत्रामपल महारज की शरन में जाएए, और भी जो लोग मेरी तरह गंबीर बिमारी से पीड़ी तेजा कैंसर जो और किसी बिमारी से लगा लो तो मेरा उनसे वही नवोरा हाथ जोड़के, कि आप संत्रामपल महारज की एक बार आईए उनकी भक्ति कीजिए तो भक्ति करने के बाद आपको पता लग जाएगा आपको बिश्वाश खूद हो जाएगा वी संतराम पलमाराजी पुरन परमात्मा धर्ती बर आए होए आपकी बुमारी भी ठीक होगी और आपका मुक्ष भी ठीक होगी आप बगध सम साथ साहिब अगे